दस बुलेटिन की शुरुवात करते हैं जारखंड के धनबाद में हुई जज की मौत मिस्टरी से जड़ी हुई खबद के साथ धनबाद के अपरजला और सत्र न्यायधीश उत्तम आनंद को पीछे से कॉर्टोनिटर करवाई इस घटना में जज उत्तम आनंद की मौत हो गई पर जनों ने जज की हट्या की आशंका जताई है इस मामले में जाच कर रही साइटी आज भी मौके पर पहुंची कल भी साइटी की टीम ने घटना स्थल पर जाकर मौके का मौाइना किया था तो इस मामले में SIT की जांच अबादे आगे बढ़ चुकी है इस पूरी खबर पर हमारी संवाद दाता निदी शुरी की एक रिपोर्ट आपको दिखाते हैं धनबाद के रंदीर पिसाद वर्मा चॉप पर मैं मौझूद हूँ और तीन दीन बाद भी धनबाद पुलिस की जांच जारी है सीधे आपको एक बार फिर घटनासल की तस्वीर दिखाना चाहूँगी जहां पर SIT की टीम जांच बीन करने के लिए पहुची हो देखिए जहां पर आपको तमाम पुलिस कर्मी दिखाई दे रहे हैं यही वो स्कॉट है जहां ADJ उत्तम आनत को एक ओटो ने धका दी और उसके बाद उनकी मौत हो गई थी यहां पर पुलिस जो है वो अलग-अलग एंगल से जांच बीन और तहकिकात में जू टीवी और इसी रास्ते को फिलाल बैरिकेड कर दिया गया है दोनों तरफ अब तस्वी देख रहे हैं पर तराम गारियों को इस रास्ते से आने जाने से रोक दिया गया है और सामने CCTV पुटेज दरसल पहले दिन जो CCTV पुलिस को मिली थी और उसमें जो वीडियो था जिसमें एक आटो वाले ड्राइवर ने टकर मारी थी ADJ उत्तमानन्द को वो किस दिशा से आ रही थी कितनी गती रही होगी किस तरीके से इसी जगव को स्कॉट बनाया गया निशाना बनाया गया और सब कुछ किस तरीके से प्लैनिंग की गई इन सब की जाच SIT करने के लिए पहुची है और इस बीच सुप्रिम कोट ने इस मूरे मामले में हस्त शेप करते हुए रिपोर्ट मांगी है पुलिस से इसको लेकर के भी जाच बिन जो है वो तेजी से बढ़ गई है और इसके लावा एक और कोशिश की जा रही है तमाम दुकानदार जो है उनसे भी इसके सास्त पू लेते हैं इस खबर पर बात करने के लिए हमारे साथ इस वक्त निधीश्री खुद जोड़ गई है निधीश्री साइटी मौके पर पहुँची मुआइना करने के लिए जाच कहां तक आगे बढ़ी है क्या और डीटेल्स इसे लेकर जो बिल्कुल देखे 28 जुलाई को ये घटना हुई है सुबह में और आज एसाइटी की जाच जो है वो तेज कर दी गई है मैं आपको सबसे पहले स्पोर्ट दिखाना चाहूंगी यह जो स्पोर्ट है यहाँ पर आप देख रहे हैं दरसल पी डबलूडी यहां पहुचे हुए है और यह टोटल सबस्टेशन इस एक्विपमेंट का नाम है और यह वो स्पोर्ट है देखिए वहां पर जो एक ट्राइपोर नुमा आपको मशीन देख रहा है टोटल सबस्टेशन इसी से दरसल रोट की लेबलिंग की जा रही है यानि कि जिस दिन घटना हुई उस दिन जो ऑटो ड्राइवर ने टकर मारी उस ऑटो की गती कितनी थी क्या वाकई यहां पर रोड जो है वो थोड़ा अप डाउन जैसा है क्योंकि यह कहा जा रहा है कि आरोपी ने शायद यह कहा है कि बैलेंस गडबड हो गया था डिस बैलेंस हो गई थी ग तक्रीबन साढ़े पांच बजे जिस ऑटो से धक्का मारा गया था एटीजी को उस ऑटो को यहां लाया गया था यानि पूरा सीन रिक्रियेट कराया गया है सुबह तक्रीबन साढ़े पांच बजे और यहां पर आपको अलग-अलग एंगल्स में CCTV दिखाई दे रहे होंग यानि 28 जुराई को बहुत देर से पीछा किया जारा था जब वो अपने घर से निकले थे और ओर्टो इस डिरेक्शन से आ रही थी दूसरा इस एंगल में जो CCTV था उसमें यह सपश्ट हुआ है कि जो और तो आ रही थी वो पहले से ही इस तरीके से वीडियो जो दिख रहा ह कि शायद यह पता लगे कि आटो ड्राइवर ड्रंक था डिस बैलेंस इस वजह से गाड़ी हो गई तो इस तरफ से आटो आई और उसके बाद इस डिरेक्शन में आपको वहां जहां पर पुलिस कर्मी दिखाई दे रहे उनके ठीक पीछे जज़े आवास है तो आप समझ सक अधार है जाजबीन की एसाइटी की टीम आपको यहां पर दिखाई दे रहे होगी मैंने कहीं बार इन से कोशिश की है बातचित करने की कि आखिरकार इन लोगों को क्या कुछ लीट्स मिला है क्या ये कहना चाह रहे है लेकिन फिलाल ये लोग बात करने से मना कर रहे है एक बार फिर मैं कोशिश करूंगी कि सर क्या आप लोगों को लीट्स मिला है सब बताया जाएगा सब बताया जाएगा अभी कुछ नहीं इसमें गंटे के बैटर के बाद आप इतना बता पाते सब बताया जाएगा जानकारी यह लोग नहीं दे पा रहे हैं और तीन दिन के बाद भी यह लोग सिर्फ जो एसाइटी की टीम है यह जो वर्ये पुरिस अधिकारी वोसे फितना पता पार है कि आप लोगों को समय रहते सब पता चल जाएगा खुल मिलाकर यहां पर जान जो ह अधार पर भी किया जाना है कि मामला हाई प्रोफाइल है अब इस घटना के बाद कई तरह के सवाल भी खड़े हो रहे हैं साइटी मौके पर है मौइना कर रही है लगातार उस क्लू को ढूढने की कोशिश की जारे जो इस गुत्थी को इस मिस्ट्री को सुलजाने की तरफ आगे बढ़ा सके प्रोफाइल है